नमस्ते दोस्तों, मैं हूं शाहिल। आपने लॉगिन किया है india samachar. अगर आपको हमारी टीम की मेहनत पसंद आए तो चैनल सब्सक्राइब कर हमें और हिम्मत दें। धन्यवाद। जनपद प्रतापगढ़ के मंधाता क्षेत्र में बोझी गांव के कोटेदार पति द्वारा सरकारी गेहूं चावल को ब्लैक में बेचने का मामला आया सामने। गेहूं चावल टाटा मैजिक में लादकर स्टेशन रोड विश्वनाथगंज में यहां बेचने जा रहा था। ग्रामीणों ने कोटेदार मंजू के पति को सरकारी गेहूं चावल समेत दबोच लिया और सूचना ग्रामीणों ने उप जिलाधिकारी सदर को दे दी। उप जिलाधिकारी सदर ने पूर्ति निरीक्षक सदर ममता सिंह को कोतवाली मंधाता भेजकर सरकारी गल्ले का अवलोकन करवाया। अवलोकन में बाईस बोरी गेहूं तथा तीन बोरी चावल टाटा मैजिक से उतार कर देखा गया, जिसमें से दो बोरी की सिलाई मशीन की मौके पर भी मिली। गांव की कोटेदार मंजू देवी है, जबकि पति कोटा चलाता है और सरकारी खाद्यान्न बेचने का कार्य करने का उसके ऊपर आरोप लगा है।
आप बताएं मैम, आप सदर तहसील की पूर्व निरीक्षक ममता सिंह जी हैं।
हम्म हम्म हम्म
एस डी एम साहब के पास ग्रामीणों ने शिकायत किया, बोझी ग्राम सभा का कोटेदार महिला है, उसके पति द्वारा सरकारी खाद्यान्न बेचने के लिए गया था, लोगों ने पकड़ा है।
हम्म
आप कोतवाली मानधाता में आई हैं जांच करने के लिए, क्या है पूरा मामला?
हम्म। अब अ, शाम को हमको तीन बजे के लगभग फोन आया है यहाँ से। अ, वाहन पकड़ा गया था, स, ये स्टेशन रोड पे वाहन पकड़ा गया है, जिसमें बारह बोरी गेहूं सरकारी सिला हुआ और तीन बोरी चावल जो है वो भी सरकारी बोरी में था, वो प्राप्त किया गया है वाहन पर। उसके साथ ही वहाँ के किसान का भी बारह बोरी गेहूं उस पिकअप पे पकड़ा गया है। इसमें ड्राइवर ने भी बयान दिया है कि उचित दर विक्रेता जो मंजू देवी है उनके घर से वो खाद्यान्न लेकर आढ़त पर ले जा रहा था। साथ में ही पिकअप पे उचित दर विक्रेता भी साथ में ही था जब ये वाहन पकड़ा गया है। उसके बाद यहाँ के यहाँ पे आने के बाद जो है ड्राइवर का बयान और विक्रेता का बयान ले लिया गया है। अभी फिलहाल उनके जो है उचित दर दुकान पे जाकर उनका खाद्यान्न देखा जाएगा, पूरा है कि कम है, उसके बाद ही जो है आगे की कार्रवाई की जाएगी।
आपका शुभ नाम?
ममता सिंह।